नमस्कार व्यूअर्स, कर्मफल वार्ता सीरीज में एक और नए वार्ता लेकर आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ। व्यूअर्स, मनुष्य जन्म कर्मों का फल है। जो जैसा कर्म इस योनि में आकर करता है उसको ठीक वैसा ही फल मिलता है। कोई भी कर्म निरर्थक नहीं जाते हैं। कर्म तो भोगने पर ही समाप्त होते हैं। आज की वार्ता विशेषकर इस बात पर फोकस्ड है, अगला जन्म आपका कैसा होगा, इस विषय में हमारे महर्षि व्यास ने क्या बताया है। कर्मफल को ना मैं अवॉइड कर पाऊंगा ना आप कर पाओगे। आप में से अनगिनत लोग मुझसे पूछते हैं, क्या कुंडली में जो ग्रह योग है जिसके कारण हम इतना प्रॉब्लम्स देख रहे हैं, क्या ये कम नहीं हो सकते? पूजा पाठ, दान पुण्य, सत्संग। मैं स्पष्ट रूप से कहूँगा, कर्मफल भोगने पर ही कटेंगे। पूर्ण रूपेण आप कितना भी पूजा पाठ, सत्संग, दान कर लो, पूरा माइनस आप नहीं कर पाओगे। बारिश तो आएगी ही, छाता उसके प्रभाव को कम कर देगा, तब भी छींटे व्यूअर्स तो पड़ेंगे ही। व्यूअर्स, कभी-कभी मन में ख्याल आता है कि जो कर्म हम इस जन्म में कर रहे हैं उसका भुगतान भी इसी जन्म में हो जाए तो हम चिंता मुक्त हो सकते हैं। यानी कि यदि अच्छे कर्म कर रहे हैं तो उसका अच्छा फल कुछ ही समय के पश्चात मिल जाना चाहिए, और यदि बुरे कर्म कर रहे हैं तो दंड भी इसी जन्म में मिल जाना चाहिए, क्योंकि यह कर्म ही है जो हमें खुशी और दुख दे रहे हैं। व्यूअर्स, हिंदू धर्म के अनुसार व्यक्ति का मौजूदा जीवन न केवल उसके द्वारा किए जा रहे कर्मों से बनता है, अपितु उसके पिछले जन्म में किए गए अच्छे बुरे कर्मों का योगदान भी इसी जन्म में होता है।
अर्थात यदि उसने पिछले जन्म में शुभ कर्म किए तो इस जन्म में वो सुख पा सकता है। बुरे कर्म करते हुए भी वह सुख भोग सकता है। लेकिन समस्या तब उत्पन्न होती है जब पिछले जन्म के बुरे कर्म इस जन्म में परेशानी देती है। काश ऐसा होता कि इस जन्म के कर्म इसी जन्म में सिमट जाते, ना पिछले जन्म के कर्म इस जन्म में आते और ना ही हम अपने इस जन्म के कर्मों का फल अपने आने वाले नए जन्म में पाते। किंतु व्यूअर्स, ऐसा संभव नहीं है। नियति ही ऐसी है कि हमें कर्मों का परिणाम हर जन्म में भोगना पड़ता है। शायद आप इस बात से अवगत हो कि कर्मों के अनुसार ही व्यक्ति अगला जन्म भी पाता है। वो कैसे कर्म करता है, अच्छे या बुरे, उसके आधार पर उसे अगली योनि प्राप्त होती है। यदि आज आप मनुष्य योनि में हैं तो यह आपके पिछले जन्मों के ही अच्छे कर्म हैं। मनुष्य योनि को शास्त्र में उत्तम योनि बताया गया है, क्योंकि यह वो योनि है व्यूअर्स, जब ईश्वर हमें आत्मा को मोक्ष दिलाने यानी कि जीवन मरण के जंजाल से मुक्त होने का अवसर प्रदान करते हैं और ये हम प्राप्त कर सकते हैं भगवान का जाप करके, जो कि एक मनुष्य ही कर सकता है। गरुड़ पुराण के अनुसार माता के गर्भ में नौ महीने तक अजन्मा शिशु ईश्वर से यह प्रार्थना करता है कि मुझे यहाँ से बाहर निकालोगे तो मैं ता उम्र आपका नाम जपता रहूँगा। लेकिन फिर जन्म लेने के बाद वो सब भूल जाता है और अपने भौतिक कर्मों में लग जाता है। व्यूअर्स, पुराणों में किए गए एक अन्य उल्लेख के अनुसार अजन्मा शिशु माता के गर्भ में ईश्वर से पुकार पुकार करता है कि मुझे बाहर मत निकाले, क्योंकि वो मनुष्य जीवन से भयभीत है, मनुष्य जीवन की कठोरता से भयभीत है। इसलिए वो भगवान से ये प्रार्थना करता है कि मुझे अपने पास बुलाइए और ये मनुष्य जीवन ना दे। लेकिन भगवान उसे जीवन दान देकर उससे ये प्रण मांगते हैं कि वो इस जीवन में इसका, इनका नाम लेगा और समस्त मनुष्य योनि को भी यही सीख देगा।
किंतु व्यूअर्स, मनुष्य जीवन प्राप्त करने के बाद वो मनुष्य भोगी बन जाता है, लेकिन उसे किन कारणों से ये जीवन मिलता है और वे कौन से कर्म हैं जो उसे इंसान जीवन देते हैं, ये जानकारी व्यूअर्स बेहद रोचक है। आज मैं आपको इस वार्ता के माध्यम से ये बताना चाहूँगा किस तरह के कर्मों के कारण हमें अगले जन्म में कैसी योनि प्राप्त होती है। कहते हैं महर्षि व्यास जी से जब ऋषियों ने पूछा कि किस कर्म से कौन सा जन्म मिलता है, तो उन्होंने कुछ आश्चर्यजनक बातों को उनके सामने रखा, जिन्हें हम यहाँ आपसे साझा कर रहे हैं। व्यूअर्स, महर्षि व्यास ने बताया कि जो मनुष्य पराई स्त्री से संबंध बनाता है उसे भयानक नरक में जाना पड़ता है। यहाँ उसे कई दंड भोगने पड़ते हैं और इस सब के बाद उसे एक के बाद एक विभिन्न जन्म मिलते हैं। स्त्री को परेशान करने वाला वो सबसे पहले भेड़िया बनता है और फिर एक कुत्ते के रूप में जन्म लेता है। इसके बाद वो सियार, गिद्ध, सांप, कौवा बनता है। इन सभी जन्मों को भोगने के बाद ही अंत में वो बगुले का जन्म प्राप्त करता है, जिसे समाप्त करने के पश्चात उसे मनुष्य योनि की प्राप्ति होती है। बड़े भाई का अपमान करने वाला। महर्षि व्यास ने बताया, जो व्यक्ति अपने बड़े भाई का अपमान करता है, समाज के सामने उसे नीचा दिखाता है, अगले जन्म में वो व्यक्ति एक कौंच नाम के पक्षी के रूप में जन्म लेता है। इस जन्म को वह दस वर्ष तक भोगता है और यदि ईश्वरीय कृपा हो जाए तो ही उसे अगले जन्म में मनुष्य योनि मिलती है। स्वर्ण की चोरी करने वाला। ऋषि का कहना है, यदि आप इस जन्म में पाप कर रहे हैं तो इसका भुगतान भी अगले जन्म में करना होगा। महर्षि व्यास के अनुसार स्वर्ण की चोरी करने वाले व्यक्ति को कीड़े के रूप में जन्म मिलता है। जो व्यक्ति चांदी के समा, सामान की चोरी करता है वो कबूतर बनता है। वस्त्रों की चोरी करने वाला। महर्षि का कहना है, इसके अलावा जो व्यक्ति किसी वस्त्र की चोरी करता है उसे अगले जन्म में तोता बनकर जन्म लेना पड़ता है। सुगंधित पदार्थों की चोरी करने वाले व्यक्ति छुछुंदर के रूप में जन्म लेता है।
कत्ल करने वाला। महर्षि व्यास का कहना है, यदि अपराध चोरी से बड़ा हो तो योनि और भी भयंकर प्राप्त होती है। महर्षि व्यास ने बताया कि जो व्यक्ति शास्त्र से, शस्त्र से किसी की हत्या करता है, उसे गधे की योनि प्राप्त होती है। गधे के बाद वो मृग योनि को प्राप्त करता है। किंतु इससे अधिक रोचक बात व्यूअर्स यह है कि उसकी खुद की हत्या भी शस्त्र से ही होती है। मृग के बाद उस ऐसी आत्मा मछली, कुत्ता, बाघ और अंत में मनुष्य योनि को पाता है। पितृ शांति अवश्य कराएँ व्यूअर्स। ऐसा कहा गया है, पितृ शांति कराने से अच्छी योनि प्राप्त होती है। देवताओं और पितरों की संतुष्टि किए बिना मरने वाले व्यक्ति सौ वर्ष तक कौए की योनि में रहता है। इसलिए कहा जाता है कि श्राद्ध कराते समय कौए को अवश्य भोजन कराएँ ताकि पितृगण संतुष्ट हो जाएँ। पितृ शांति की आवश्यकता बहुत ज़रूरी है, लेकिन यदि यह ना किया जाए तो अगला जन्म कौए के रूप में मिलता है। इसके बाद मुर्गा, फिर एक महीने के लिए सांप की योनि में रहने के पश्चात उसके पापों का अंत होता है। उसके बाद वो मनुष्य के रूप में जन्म लेता है। व्यूअर्स, ये था महर्षि व्यास के द्वारा बताया गया कि व्यक्ति कैसे कर्म करने से किस प्रकार की योनि को प्राप्त होता है। धन्यवाद व्यूअर्स, एक और वार्ता के साथ karma वार्ता की सीरीज में फिर से जल्दी हाजिर होऊंगा। धन्यवाद।